नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 21 दिसंबर 2022 के बारे में। 21 दिसंबर 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे आज उपाय के बारे में, एंजल नंबर के बारे में, आज के अफर्मेशन के बारे में और magical time of the day के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। आज का ये जो दिन रहेगा ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। दिन का जो एनर्जी लेवल है ये काफी ज्यादा पॉजिटिव है और आज का दिन जो है वो काफी ज्यादा बैलेंसिंग दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा। दिल और दिमाग के बीच में एक सामंजस्य स्थापित करना, एक बैलेंस बनाने का ये दिन है और यहीं पर आप सभी को अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स रखने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। किसी भी चीज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है और कोशिश करिए कि जो भी काम आप करना चाहते हैं, जो भी चीज़ें आप करना चाहते हैं, उसमें पूरी तरह से डेडिकेशन के साथ इन्वॉल्व हो जाइए तो वो काम आपके ज़रूर होते हुए दिखाई देंगे। इस तरह का योग यहाँ पर दिखाई देता है। खुशियां बनाने का दिन है, खुशियां बटोरने का दिन है, ब्लेसिंग्स लेने का दिन है और दूसरों को ब्लेसिंग्स देने का दिन है। आज का दिन पॉजिटिविटी लेकर के पॉजिटिविटी फैलाने का दिन है और बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव दिन यहां पर दिखाई देता है। यहीं पर देख लिया जाए तो ग्रहों और नक्षत्रों की चाल के हिसाब से आप सभी को आज के दिन में फाइनेंशियली कहीं ना कहीं अच्छा खासा प्रॉफिट यहां पर होता हुआ दिखाई देगा। शेयर मार्केट में कहीं ना कहीं आप एक अच्छा मुनाफा यहां पर कमा सकते हैं, इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। साथ ही साथ अगर आप कोई जॉब सर्च कर रहे हैं, कोई नई डील साइन करना चाहते हैं बिजनेस में या किसी भी तरह से करियर में कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आज का ये दिन आपकी प्लानिंग के लिए, आपकी सक्सेस के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन यहां पर बन जाता है। इसी वजह से आज के दिन में फाइनेंशियली ग्रोथ के चांसेस काफी ज्यादा अच्छे दिखाई देते हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन है। अगर आपके एग्जाम्स चल रहे हैं या फिर आने वाले समय में एग्जाम्स हैं और अभी तक भी पढ़ाई में मन नहीं लग पा रहा, आज के दिन में थोड़ी सी कोशिश कर लीजिए पढ़ाई के लिए, आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिल जाएंगे। आज के इस दिन में आप सभी जो छोटे व्यापारी हैं उन्हें काफी ज्यादा अच्छा मुनाफा यहां पर अर्न कर सकते हैं। स्पेशली अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, आज कोई बहुत, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट, बहुत अच्छी डील यहां पर फाइनल हो सकती है। अगर आप सभी फाइनेंस के फील्ड से हैं तो डेफिनेटली आज एक अच्छा मुनाफा यहां पर कमा सकते हैं। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं और बैंकिंग सेक्टर्स के शेयर्स में आज एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहां पर अर्न किया जा सकता है। इस तरह के योग यहां पर जरूर दिखाई देते हैं।
यहीं पर अब बात कर लें रिलेशनशिप के लिहाज से भी आज का दिन काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के इस दिन में अगर आप सभी अपने दिल की बात शेयर करना चाहते हैं, अपने पार्टनर के साथ थोड़ा समय बिताना चाहते हैं, या फिर अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई अनबन है और उसे खत्म करना चाहते हैं, तो आज के इस दिन में आप कोशिश करें, डेफिनेटली आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट यहाँ पर मिल जाएंगे और आप सभी की वो जो प्रॉब्लम परेशानी है वो कहीं ना कहीं खत्म होते हुए नजर आएगी। इसके बाद यहाँ पर देखा जाए आज के इस दिन में सेहत के मामले में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन यहाँ पर दिखाई देता है। डिप्रेशन के अगर आप मरीज हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी रिकवरी यहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर आपको कोई किसी भी तरह के एलर्जिक इश्यूज हैं, कोल्ड है, कफ है, फीवर है, तो आज के दिन में काफ़ी अच्छी रिकवरी यहाँ पर देखने को मिलेगी और काफ़ी अच्छा पॉजिटिव फील करते हुए आप यहाँ पर नजर आएंगे। यहीं पर देख लिया जाए तो आज का ये जो दिन रहेगा इसमें देश और दुनिया में भी कहीं ना कहीं थोड़े से उतार चढ़ाव यहाँ पर जरूर देखने को मिलेंगे। वाद विवाद यहाँ पर ज्यादा होते हुए दिखाई देंगे, मतलब कि कहीं ना कहीं किसी न किसी के ऊपर एलिगेशंस लगाए जा सकते हैं, इस तरह के योग यहाँ पर जरूर बनते हैं। साथ ही साथ एक और घटना जो मुझे दिखाई देती है, कहीं ना कहीं किसी रिलीजियस टॉपिक को लेकर के एक बड़ा मुद्दा यहाँ पर बनाया जा सकता है, बहुत बड़ा टॉपिक यहाँ पर क्रिएट किया जा सकता है, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। यही उम्मीद करूंगा कि कोई बहुत ज्यादा क्रिटिकल इश्यूज ना हो और किसी भी तरह की पैनिक सिचुएशन यहां पर क्रिएट ना हो। अब यहां पर अगर हम बात कर लें तो आज के इस दिन में आप सभी कौन-कौन सी राशियां हैं जिनके लिए काफी ज्यादा फेवरेबल दिन यहां पर जाता हुआ दिखाई देगा। सबसे पहले यहां पर रहे, रहेगी मेष राशि, बहुत ही ज्यादा अच्छा दिन है। मिथुन राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा दिन है यहाँ पर। कन्या राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा दिन है यहाँ पर। इसके अलावा धनु राशि के लिए और मीन राशि के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा दिन दिखाई देता है। नंबर्स में यहां पर बात कर लें तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार और नंबर सात के लिए आज का दिन काफी ज्यादा शानदार दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में यहां पर देख लिया जाए, अल्फाबेट्स में लेटर्स आप नोट कर लीजिए please, A, C, H, I, K, R, V और जेड। आप सभी के लिए आज का दिन काफी ज्यादा शानदार दिखाई देता है। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर से ही प्रार्थना करता हूं कि आप सभी का दिन शानदार जाए और आने वाला साल आप सभी के लिए ढेर सारी खुशियां लेकर के आए। अगर आज आप सभी का जन्मदिन है तो जो आने वाले साल में आप सभी को काफी अच्छे मौके मिलेंगे, जहां पर आप कई सारी चीजों को करने की कोशिश कर सकते हैं। आने वाला साल आपकी ग्रोथ को लेकर के आ रहा है, खासकर अगर आप एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं या फिर अगर आप एजुकेशन में कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं, हायर एजुकेशन करने का प्रयास कर रहे हैं, बहुत ही ज्यादा अच्छा समय यहाँ पर दिखाई देता है। इसके अलावा अगर आप सभी कहीं कहीं मेडिकल सेक्टर में कुछ काम करने की कोशिश कर रहे हैं तो भी आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो भी आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा समय यहाँ पर दिखाई देता है। और अगर आप सभी शादी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आने वाला साल काफी ज्यादा बेनिफिट्स लेकर के आ रहा है। तो इस पूरे साल का पूरा पूरा फायदा उठाइए, ईश्वर से और अपने माता पिता से आशीर्वाद लीजिए और इस साल को अच्छा बनाने की कोशिश जरूर कर लीजिएगा।
अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वैदिक उपाय के बारे में। कौन सा वो उपाय है जिससे कि आज का ये दिन और भी ज्यादा शानदार हो सकता है और आप सभी की परेशानियां दूर हो सकती है। मेंटल स्ट्रेस है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है या फिर किसी भी तरह के मानसिक तनाव से अगर आप गुजर रहे हैं तो आज के ये दिन के उपाय आप सभी को काफी अच्छा रिलीफ यहां पर देने वाले हैं। आपको दो तीन चीजें करनी है। सबसे पहले तो सुबह सुबह उठ करके सूर्यदेव को नमन जरूर करिएगा, अपने दोनों हाथों को जरूर देखिएगा और भगवान का शुक्रिया अदा जरूर करिएगा आज के इस दिन के लिए। और सुबह सुबह कोशिश करिएगा कि पेड़ पौधों में पानी जरूर पिला दीजिए अपने हाथ से। अगर घर के आसपास पेड़ पौधे हैं, गमले हैं, तो वहां पर थोड़ा सा पानी अपने हाथ से जरूर पिलाइए और थोड़ा सा नेचर को अप्रिशिएट करने की कोशिश जरूर करिएगा। दूसरी चीज, केसर का टीका अपने माथे पर जरूर लगाइएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। किसी भी विशेष कार्य से अगर आपको बाहर जाना है तो आज के दिन में आप डार्क कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं और मल्टी कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे। सबसे ज्यादा बेस्ट कलर जो रहेगा वो रहेगा आपका ब्राउन, मैरून और डार्क ब्लू कलर काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आज के दिन में रात को सोते समय आप सभी को क्या करना है, अपने सिरहाने के पास में एक पानी का लोटा तांबे का भर के आपको जरूर रखना है। मतलब तांबे का पानी का लोटा होना चाहिए। वो अपने सिरहाने के राइट हैंड पर, मतलब कि बेड के राइट हैंड पर रख दीजिए। अगर बेड पे दो, एक या दो से ज्यादा सोते हैं तो बेड के राइट हैंड पे उसको रख दीजिएगा। और सुबह उठ करके कोई भी सदस्य उस लोटे को बाहर पेड़ पौधों में प्रवाहित कर सकता है, उस जल को बाहर प्रवाहित कर सकते हैं। इससे आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, मानसिक तनाव दूर होगा और आप सभी को काफी ज्यादा रिलीफ देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आज हल्का सा नमक अपनी जुबान पर जरूर लगा दीजिएगा। जी हाँ, किसी भी विशेष कार्य से अगर आप बाहर जा रहे हैं, बहुत हल्का सा एक दाना चुटकी भर नमक अपनी जुबान पर लगा करके फिर आप बाहर जाइएगा, इससे भी बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। आज के इस दिन में जो एंजल नंबर, जो वैदिक नंबर आपको इस्तेमाल करना है, नोट कर लीजिएगा प्लीज। ये नंबर रहेगा आपका 45446। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही अच्छा नंबर है। आज के दिन आपको क्या करना है, इस नंबर को अपने सीधे हाथ के भी आप नीचे की तरफ, यहां पर सीधे हाथ की जो ये सबसे छोटी उंगली है इसके नीचे की तरफ यहां पर लिख सकते हैं, साइड में इस नंबर को लिखिएगा और 3 से 4 बार इसको रिकॉल करने की कोशिश करिएगा। अगर किसी भी तरह की सिचुएशन में फंस जाते हैं, अटक जाते हैं या परेशान हो जाते हैं, ये नंबर आपकी मदद करता हुआ नजर आएगा। आज के दिन में जो मैजिकल टाइम रहेगा ये रहेगा आपका दोपहर का समय तीन बजकर पचास मिनट, थ्री फिफ्टी से लेकर के फोर फिफ्टी तक के बीच का समय काफी ज्यादा अच्छा समय है। इस समय में अगर आप कोई भी कार्य करते हैं आप सभी को अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को जरूर मिल जाएंगे। आज का दिन जो अफर्मेशन रहेगा ये भी आप सभी के लिए काफी ज्यादा शानदार रहेगा, नोट कर लीजिएगा प्लीज।
I am grateful that my life is so happy and successful. ये आपको बोलना है, I am grateful that my life is so happy and successful. मतलब कि आप सभी को शुक्रिया अदा करना है कि आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियां हैं और आपकी लाइफ पूरी तरह से सफल है। उम्मीद करता हूं कि इसी तरह की फीलिंग और इसी तरह का एटीट्यूड आप सभी रखेंगे, इसी तरह की पॉजिटिविटी आप सभी के आसपास रहेगी और आप सभी एक अच्छे लेवल पे अपने आप को बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।